शूप प्रभात मेरे प्यारे बच्चों, हिंदी गक्षा में आपका स्वागत है, आज हम हिंदी में एक कविता गाएंगे, धुलन की शादी धुलन मेंडक की शादी है, मींड की एक शहजादी है, धाई कोस पर रहती है, धेरो कीड़े खाती है, धुलन के विवा में धोल मंजीरा बाजे रहे, धुलन दूला डाल लगाए, धककन सिर पे डाले रहे यह आपकी कविता है, धुलन की शादी, धुलन एक मेंडक है, मेंड की एक शहजादी है, उसमें जिससे वो शादी कर रहा है, वो एक मेंड की है, धाई कोस मींज थोड़ी पर धाई कोस की दूरी पर वो लोग रहते हैं, और बहुत सारे कीड़े खाती है, वो धुलन की में कि द Neptune के विवा में ठोल मंजीरा बज रहा हैं यह देखिए है यह रहे जीरा ये धोल ये मंजीरा बजा रहे हैं धुलन धूला डाल लगाए ये धूला धक्कन सिर पे डाले रहें ये उन्होंने धूलन जो धूला है ये सर पे धक्कन डाला हुआ है यहाँ पे कुछ चर्चा के लिए प्रशन दिये हैं उन्हें चर्चा कर लेते हैं धूलन ने सिर पर क्या पहना था धूलन ने सिर पर क्या पहना था तो यहाँ पे हम धुलन कौन है मेंड़क है ना तो उसने सर पे क्या पेना था धकन यह रहा ना धकन सर पे डाले रहे मेंड की क्या खाती थी मेंड की धेरो कीडे खाती थी धुलन की शादी में कौन सा बाजा बजा धुलन की शादी में कौन सा वाजा बजा येस धूल मंजीरा कविता में धुक की आवाज वाले कौन-कौन से शब्द आए है तो चलो एक बार रिवाइस करते कौन-कौन से शब्द आए है जिन में धुक की आवाज आई है सबी को पहले ही लाल रंग से लिखा हुआ है आपको बहुत इजी होगा देखने में तो कौन-कौन से शब्द है धुलन, मेंडक, मेरे साथ बोलेंगे मेंडकी, धाई, ठाई बोलते हैं टू एन हाफ को धेरो, धुलन, धोल, धुलन, धाल, धकन तो इन सब में किसकी आवाज आ रही है? धह की धह की आवाज वाले अन्ने शब्द बताईए तो धह से और कौन-कौन से आवाज होती है? वो आप लोग मुझे बताएंगे तो धह से और कौन-कौन से शब्द होते हैं? धह से धकन, धकना, धाचा, और धाई हमने पड़ा, धाभा, दिन्धोरा, धीला, धूंडना, धोंगी तो ये भी धह के ही शब्द है, धह की सुद्वनी आरे हैं इन सब में अच्छा, तो अगले पेच पे चलते हैं आपने कवीता में धह अक्षर की आवाज वाले शब्द पड़े आईए धह अक्षर लिखने लिखते हैं तो अभी आपने धह अक्षर से शब्द पड़े बहुत सारे तो कुछ मेंम ने नए भी बताए आपको धह अक्षर से आपको लगता है और कोई है, तो वो भी आप सोच सकते हैं और धह को कैसे लिखते हैं? आईए देखते हैं से पहले आपको इसमें ये वाली रेखा बनानी है एक लिट ये वाली एक छोटी सी सीधी रेखा बनानी है जहां भी आपकी नोटबुक्स में इस तरह की लाइने दी हुई है इस तरह से तो आपको वहाँ पे क्या करना है जो ये line दिये है ये वाली यहां से लिखना शुरू करेंगे पहले ये line नहीं लगाएंगे पहले एक छोटी सीधी रेखा लगाएंगे छोटी सी ठीक है फिर उसको गोल गमा के C बनाएंगे मैं अभी proper hand से नहीं लिख रही है फिंगर से लिख रही है तो छलो इस पे देखते पर एक छोटी सीधी रेखा लगानी है फिर उसके बाद बड़ा सा C बनाना है और सी के बाद नीचे यहां पर आपको पूरा सर्कल बना देना इसको ठीक है फिर उपर से लगाएंगे एक सीधी रेखा मुझे पता है अब सब लोग को लिखना आता है आप ये सब चीजे प् तो ये गलत है आप लाइन पहले लगा सकते हैं लेकिन कभी भी लिखेंगे तो ड़ को ऊपर से लिखेंगे तो ये जो आपकी रेखा दे रखी है दूसरी वाली यहां से छोटी सी रेखा बनाएंगे और यहां पर नीचे सर्कल तो यहां आपका बन गया ड़ तो इसी तरह स पूरे पेच पे आपको धर लिखना है धर से मेंडग ज़रूरी नहीं जो भी आहम अक्षर पढ़े हैं उसमें धर वर्ट पहले आएगा अभी हमने बहुत सारे वर्ट पढ़े बहुत सारे शब्द पढ़े जिन में धर भीच में आ रहा था जैसे मेंडग धाल ओकी इसमें प है इसी तरह से सब लाइन्स में लिखना है आपको यह और हिंदी का काम आज का आपका इतना ही है तब तक बाई बाई